उन सब को भी दन्यवाद, क्योंकि आप लोगों ने कम से कब यह तो बताया कि हम लोग सिर्फ बोल सकते हैं, आ नहीं सकते हैं, साथ हो आप लोगों को आना चाहिए, आप लोगों के लिए लड़ाई चल रही हैं, आज कुछ लोग ऐसे साथी लोग हैं, क्या आप लोगों को किसी को परेशान कर ले तो आप लोग गबरा जाते हो आप लोगों के बीच में तो ऐसे कह रहे थे साथी आए थे उन में से अभी बता रहे थे कि बोले यार सरीर को तेल पिला के लाना है और वहां पर ब्रब गयाना तो भाई तेल तुम पिला के आजए तुम्हें अगट लगता की है आप लोग कान गुल के माननी है मंत्री जी आप लोग कान गुल के सुलो यह सलक के पिक्चर देखी हो गया अपने उसके अंदर तारीक पे तारीक मिली तानी दियोल को और उसके बाद जो वकील साब को उसने उसमें से निकाल के फैका था तो यह चीज़ आप डेड़ के हो तो आपको यह लगता होगा आप हम से नहीं उठोगे हम उठा के फैकेंगे यह गारंटी आपको अगर आपने परिणाम जारी नहीं किया तो सियच होगा तुरंट प्रभाव से सरकार परिणाम जारी करें आज हमारी वारता हुई उस वारता का निश्कर जब हम आप लोगों को बता देना चाहते हैं साथियों यहां पे जितने भी साथी थ आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग भी आएं और कोई दिक्कत नहीं है एक दो डंडे पढ़ भी जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होती है लेकिन कम से कम हमारे प्रोफेशन का भला हो कोई भरती पूरी हो किसी को रोजगार मिले इसमें कोई दिक्कत है आप यह बता दिया और नहीं सुधीर सर्माजी उनसे हम दम नहीं है इंसे वारता भी हो गई है जिसके पूरा मामला था तो मुख्या रूप से पूरी वारता हो गई है पीडि साफ कह दिया कि नो तारिक टक पूरी ग्रेविंस लेनी थी हमें पूरी ग्रेविंस ले लिए उसके बाद व लोग निस्तारीद करते जा रहे हैं सारी जो ग्रेवेंश आई उनकी लिष्ट बना रहे हैं उनका पूरा तयार किया है हम लोगों ने और कर लेंगे आज रात तक और कल पर सों में पूरा मामला निफ्टा लेंगे उसका फिर एक दिन में कमिटी का डिसीजन करके उन पर तु अगर हम फिक्स डेट बताते हैं तो कल को कोर्ट में कोई और साथी आएगा और इस बरती पर इस्टे लेने का प्रियास करेगा हम लोग साफ डेट नहीं बताना चाहते जो भी डेट है आप लोगों को बस बहुत जल्द खुसकबरी मिलने वाली है यह हम लोग इतना कह सकते आप लोगों को क्योंकि हम भी नहीं लटकाना चाहते इस बरती को किसी भी आलमें क्योंकि इनके भी गले की बरती फास बनी हुइया नहीं है। सभी लोग मोजूद थे सट्रेडे संडे को भी रात को दस दस वज़े घर जा रहे हैं तो यह लोग खुद इस बरतीजे परिशान है कैसे भी बरती नहीं पढ़ जाए और इनका समश्या और निस्तारण होके इस बरती में तुरंत काम हो और इन लोगों को उपर से केंदर से सब्सक्राइब नोटीस आगया है कि आप लोगों को लगबग हर हाल में बढ़ी देट नहीं बताना चाहता अब दो तिन महिने बाद की डेट है उस डेट से पहले पहले इनको जोइनिंग देनी है यानि ट्रेनिंग भी दो डाई तीन महीने की निफ्टा निफ्टू के कैस सब्सक्राइब करना तो इसलिए आप लोगों क्योंकि 31 मार्श से पहले पहले इनको करने का था इसको उसके बाद इनके प्लेंटी शुरू हो गई एक तरीके से तो इन्होंने प्लेंटी का जवाब यह दिया कि चाहिए हम जो जोइनिंग टाइम है उस टाइम पे इनको जो जो भी आवान ओ आप लोग हर रोज अपने अपने जिलों में अब कलिया परसो में आज कल में आप लोगों को आवान करेंगे तो ऐसी कोई जिला क्लेक्टरेट नहीं बतनी चाहिए जहां जाके कलेक्टर को आप भरति के लिए नहीं ग्यापन दे मैं मानता हूं भरति का प तक परिणाम गोशित नहीं हो जाता है हमें पॉजिटिव मिला है पूरा अगर आईएस नहीं आता नहीं आएस नहीं आते नरेश ठकराल जी की जगए सुधीर सर्मा जी नहीं आते तो शायद एक दो दिन में ही परिणाम जारी हो जाता साथियो मुझे ऐसा लगता है कि आज बात करके उनको भी चायद अस्वस्त हो गया उनके सामने कीतना ज्यादा काम चल आ produk यह अंको साफ दिखार ओए मता मूम na कि आप लोगों को जब भी आंदोलन पर बुलाया जाता है आप लोग तैयार रहें नहीं तो इसी प्रकार से प्रोफेशन इनी चीजों में डूबा रहेगा और परिशान उता रहेगा तो CHO वाले साथी जो वो लोग साथी लोग है जो कई लोग यू सोचते हैं कि ये भरती देर हो जाएगी भरती आराम से हो जाएगी तो उन साथी तो को मैं एक एन चाहते है आप लोग साथी ओ जब तक ये भरती पूरी नहीं होगी आगए की 3500 वरती आव वैसे तो पर 3500 की लगबख फाइनल हो चुकी है तो वह आगए की 1500 वरती आप लोगों का जो इंतजार आ था लेकिन अब तक उसमें भी प्रोग्रेस रिपोर्ट नहीं आई क्योंकि यह पूरी होगी जभी उसमें प्रोग्रेस पोर्ट आएगी साथियों तो आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग साथ बनाए रखें और रेगुलर इसी तरह से साथी इकठे होते हैं ऐसा कोई और दिन नहीं जाएगा जिस दिन प्रदर्शन होगा वर्किंग नेके दिन और विभाग भी कांट घॉल के सुन ले वेडियो विभाग तक जाता है हमेशा तो विभाग से चल्द यहां नहीं खूशी मिल रोजगार मिल सके और जो आगे बचे वे बेरति है वो नई भरती क वो भी मांचिक रूप से पिडिते हैं, आज मैंने सुना कि कल एक बच्चे ने आत्मत्या कर लिए, हमने विबाग को बताया आज अंदर, कि एक बच्चे ने आत्मत्या कर लिए, तो उस बाई के लिए ये बहुत बड़ी सरदांजली होगी, कि आज के दिन से ठान लो, कि और हर बरती में हम लोगों को इस विबागों पे दोबाव बनाने के लिए एक जुट रहना है, और एक जुट रहते हुए, किसी राजन्तिक पजड़े में नहीं फचते हुए, और आंदोलन करने है, और इस पूरे प्रोफेशन को बदल के दिखाना है, सातियो, तब ही उस दे दिया है, लेकिन फिर भी हम इस आंदोलन को रेगूलर जारी रखेंगे, आज दो तिन छुट्टी है, नहीं तो हो सकता है, हम यहाँ पढ़ाव भी डाल देते, अब रेगूलर यह आंदोलर जारी रहेगा, ऐसा कोई दिन नहीं होगा, जिस दिन बड़ा प्रदर्शन करनी होगा, चारों तरफ से हम घेराबंदी करेंगे सरकार की तन्यवाद सातियों, आपको भाई इतना ही कहके आपसे विदाय लेता हो, अगले वीडियो के लिए आप लोग इंतजार करें कि हम लोग कुछ नई खुशकबरी लाएं और बड़े आंदोलन की आगाज के आपको लोग